पागत है दोस्तो यूट्यूब चैनल अक्षज हेल्थ पर मैं हूँ आपके साथ आपका दोस्त फार्मसेस्ट विपल दियागी कैसे हैं आप सब उमीद है आप सब अच्छे होंगे दोस्तो लो ब्लड प्रेशर जिसे हाइपो टेंशन भी कहा जाता है इसमें बॉड़ी में सर्कूलेशन बहुत ही धीमा हो जाता है जिसके कारण आपका सिर्द घुमने लगता है चकर आरहें लगते हैं कमज़ोरी हैं मैसूस होती है आपका मन मचलना शुरू हो जाता है जी मिचलाना जिसे वॉमीटिंग आने का मन भी कहते हैं ऐसा होने लगता है धुन्बला दिक् सबसे पहला काम क्या करना चाहिए आज हम आपको इस वीडियो में बता रहे हैं कि आपके घर में ऐसी कौन कौन सी चीज़ें मौजूद हैं जिनकी मदद से आप इन समस्याओं से बच सकते हैं दोस्तों अगर आपका ब्लड प्रेशर लो होता है तो सबसे पहले घरेलू उप्चार के तौर पर नमक मिला हुआ पानी पीना चाहिए या फिर नमक लगी हुई रोटी खानी चाहिए क्योंकि नमक में मौजूद सोडियम ब्लड प्रेशर को बढ़ाने का काम करता है लेकिन ध्यान रहे बहुत ज्यादा मात्रा में भी इसका इस्तमाल नहीं करना है नमक की ज्यादा मात्रा भी बॉड़ी के लिए सही नहीं होती है यदि अचानक से किसी व्यक्ति का ब्लड प्रेशर लोग हो जाता है उसे चक्कर आने लगते हैं चेहरे पर जंजनाहट मैसूस होती है हाथ पैर कापने लगते हैं तो आप उसे सबसे पहले इलेक्टरॉल का गोल या फिर चीनी नमक का पानी तुरंद पिलाए इससे लोग बीपी में उस मरीज को तुरंद रहात मिलती है एक कप काफी, हाट चोकलेट या कैफीन मिली हुई चीज़े खाने से भी और या फिर पानी पीने से भी लोग बीपी में को तुरंद कंट्रोल किया जा सकता है लोग बीपी की जो प्रॉबलम है काफी वक्त से चल रही है तो सुबह उठते ही एक कप काफी पिएं क्या नाश्टे के साथ जरूर लें लेकिन काफी पीने की आदब न डालें क्योंकि ज़्यादा कैफीन भी बॉड़ी के लिए सही नहीं होता है इन में से अगर आपके लिए कुछ भी संभव ना हो तो तुरंत कुछ भी मीठा या नमकीन खा लें यह भी आपके गिरते हुए ब्लोड प्रेशर को संभालने का काम करता है उमीद है दोस्तों कि आज की वीडियो की जानकरी आपको पसंद आई होगी अगर आज की वीडियो की जानकरी आपको पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ वर्टसब फेस्बूक पर शेयर कर दीजिए मिलते हैं अगरी वीडियो के साथ तब तक आप बने रहिए यूट्यूब चैनल अक्षच हेल्थ के साथ खुश रहिए मुस्कुराते रहिए जैहन वन दे मातरम